Subscribe to my channel for more amazing content.
Good morning friends, कैसे हैं आप सब लोग? मुझे उम्मीद है आप सब लोग अपने जीवन में काफी कुछ अच्छा कर रहे होंगे। दोस्तों, जैसे कि आप लोगों को मालूम ही होगा कि इंटेल के 11th जनरेशन के laptops जो है धीरे-धीरे मार्केट में अपनी पकड़ बना रहे हैं, लेकिन लेनोवो की तरफ से जो है दोस्तों अभी तक इंडिया में कोई laptop लॉन्च नहीं किया हुआ है। पास्ट अगर उनके ट्रैक रिकॉर्ड को मैं देखूं दोस्तों तो वो ऑलवेज क्या करते हैं, योगा सीरीज का जो प्रीमियम laptop है वो पहले वीओ में लॉन्च करते हैं और इस बार भी आप लोगों को कुछ ना कुछ वैसे ही देखने को मिल जाएगा। इनका जो योगा 9 है दोस्तों 14 इंच का two in one premium convertible laptop, ये आप लोगों को जरूर इंडियन शोर्स में देखने को मिल जाएगा। फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ाऊं, मैं आप लोगों को कुछ जरूरी चीजें बताना चाहता हूं दोस्तों। जैसे कि पराठा होता है फ्रेंड्स, अपना पराठा होता है, रोटी होती है, उसके ऊपर घी लगाते हैं, राइट। तो घी से अपना पेट नहीं भरने वाला, ये आप लोग सब जानते हैं। लेकिन उससे होगा क्या, उससे होगा ये कि जो टेस्ट है थोड़ा बहुत <laughs> मतलब वो और अच्छा लगेगा और खाने में जो है मजा आएगा, चाहे पराठे हो या रोटी हो। वैसे ही दोस्तों ये जो मैं आपके सामने laptop लेकर आया हूं, अगर आप देखेंगे तो इसकी कीमत डेफिनेटली दोस्तों इंडिया में ज्यादा है because of all taxation and all. इस चीज के लिए तो दोस्तों कोई कुछ नहीं कर सकता है। लेकिन फिर भी दोस्तों अगर आप इन्हें वैल्यू फॉर मनी पर्सपेक्टिव से देखें ना दोस्तों, तो ये कम, इसमें जो स्पेक्स आपको देखने को मिल रहे हैं, शायद से परफॉर्मेंस लेवल पे आप जो है पचास साठ हजार के laptop में भी आप लोग उस स्पेक्स को देख पाए, लेकिन हमेशा जो है दोस्तों ऐसा नहीं करता है, हमेशा जो है दोस्तों ऐसा नहीं चलता है। तो आपको कभी भी अगर ये laptop खरीदने का मौका मिले या फिर आपको लगे कि हाँ मुझे ये खरीदना चाहिए and you can afford it, then definitely मैं कहूंगा दोस्तों once in a life time ऐसे जो प्रीमियम लग्जरी अल्ट्रा बुक से जरूर ट्राई कीजिए। ये जो है दोस्तों आपको मैं बताता हूँ, laptop यूजिंग जो होती है ना, देखिए वो जमाना गया जब कंपनी सिर्फ जो है दोस्तों <clears throat> बेसिक परफॉर्मेंस को देख के जो है उनका laptop डिफरेंशिएट कर देती थी, लेकिन आजकल ऐसा नहीं होता दोस्तों। कंपनी को भी प्रॉफिट कमाना है तो वो इस एस्पेक्ट पे गौर कर रही है कि लोग जो है एक्सपीरियंस की कीमत दे। इसका टच पैड है दोस्तों वो एकदम स्मूथ है, उसका एक अलग एक्सपीरियंस है। इसका कीबोर्ड का टाइपिंग का एक अलग एहसास आपको देखने को मिलता है। इसकी डॉल्बी विजन जो स्क्रीन है दोस्तों वो अलग से आपको एक अच्छा एहसास देती है। इसका टू इन वन जो टच आपको देखने को मिलता है वो भी आपको काफी अच्छा एहसास देता है। और इसका जो लाइट फॉर्म, फॉर्म फैक्टर है दोस्तों वो भी एक अलग ही टाइप का जो है दोस्तों आप लोगों को एक्सपीरियंस देता है। So it's more about experience than about specs. आप अगर इस laptop को ले रहे हैं तो दोस्तों आप लोगों को भी मालूम ही होगा कि इस पे कोई हैवी गेमिंग तो करनी है नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर हम सबसे पहले देखते हैं दोस्तों इंडिया में कौन से कौन से मॉडल आते हैं, मैं आप लोगों को बता देता हूँ। प्रीवियस अगर मैं ईयर की बात बताऊं तो दोस्तों इंडिया में सिर्फ और सिर्फ दो मॉडल लॉन्च होते हैं, एक आई फाइव वाला, एक आई सेवन वाला। और आई सेवन वाला जो होता है दोस्तों वो फुल्ली फ्लैश्ड होता है। इवन यहाँ पे आप लोग देखेंगे कि आई सेवन वाले में भी जो है दोस्तों आप लोगों को यूएचडी स्क्रीन नहीं मिल रही है फोर के, लेकिन जो है दोस्तों इंडिया में जो मॉडल आते हैं वहां पे आप लोगों को आई सेवन में यूएचडी स्क्रीन देखने को मिल जाती है। अपार्ट फ्रॉम that जैसे कि आप लोग स्क्रीन देख सकते हैं दोस्तों, चाहे आप बेस वेरिएंट ले या टॉप एंड वेरिएंट ले, आपको जो 400 निट्स का जो है डॉल्बी विजन वाला पैनल देखने को मिल जाता है, जो कि मुझे लगता है इसका प्राइमरी सोर्स ऑफ अट्रैक्शन है। बाकी अगर हम लोग ये देखें दोस्तों इसके प्रोसेसर के बारे में तो डेफिनेटली आई फाइव और आई सेवन के eleven generation with XE graphics आपको देखने को मिलते हैं।
फ्रेंड्स मैं बता दूं ये वाला जो लैपटॉप है इंटेल ईवो बेस्ड पर है, तो डेफिनेटली फ्रेंड्स आप लोगों को जितने भी पर्क्स ईवो सर्टिफिकेशन के होते हैं वो देखने को यहाँ पर मिल जाएंगे। और नीचे अगर हम लोग आए तो दोस्तों यहाँ पे रैम आप लोग देखेंगे D D R four X है, लेकिन सारी की सारी रैम आपको सोल्डर्ड देखने को मिल जाती है दोस्तों। क्योंकि ये टच है दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों को जो है एक्टिव पेन भी देखने को मिल जाता है, जिसके बारे में हम लोग और आगे चर्चा करेंगे। उससे पहले दोस्तों हम लोग ये देख लेते हैं कि लैपटॉप आपका जो है दिखता कैसे है। एकदम आप लोग देख सकते हैं दोस्तों। देखिए ये जो अपना Asus ZenBook 14 आता है ना फ्रेंड्स, उससे तो महंगा रहता है, लेकिन इतना जो Dell XPS 13 होता है दोस्तों उतना भी ज्यादा ये महंगा नहीं रहता है। Some sort of middle level you can say. और बात करें दोस्तों इस लैपटॉप की जो है डिस्प्ले की, तो आप लोग देख सकते हैं एकदम नैरो बेजल आपको तीनों साइड से देखने को डिस्प्ले मिल जाती है और एकदम जो है मींस अल्ट्रा लग्जरी चीज जो आप लोग कह, कह सकते हैं दोस्तों। साइड में आपको जो है दोस्तों यहाँ पे पावर बटन उसका देखने को मिल जाता है, जिसमें फिंगरप्रिंट भी आपको देखने को मिल जाएगा। और बीच में अगर आप देखें दोस्तों ये, तो यहाँ पे आप लोग पाएंगे कि इसके जो फीचर्स हैं यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि एक कुछ जो मॉडल होते हैं दोस्तों, इसके जो टॉप एंड मॉडल होंगे वो आप लोगों को यहाँ पर लेदर कवर फिनिश के साथ में जैसे देखने को मिल जाएंगे। एक्टिव पेन की जगह जो है दोस्तों आपको इसी के अंदर देखने को मिल जाती है, which is a very good thing. और ये जो दोस्तों आप लोगों को दिख रहा है ये वाला पोर्शन आपका जो है दोस्तों, ये स्पीकर ग्रिल आप लोग कह सकते हैं, ये रोटेटिंग है। तो इवन आप टेंट पोजीशन में भी रखते हैं तो friends it's like a very good experience for audio. बात करें तो 360 डिग्री जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया पूरा का पूरा टिल्ट हो सकता है और up to UHD resolution India में एक मॉडल तो आपको वैसा देखने को मिल ही जाएगा। बात करें इसके टेक स्पेक्स की, जैसे कि मैं आप लोगों को पहले ही बता चुका हूं दोस्तों, storage up to one terabyte PCIe SSD आपको देखने को मिल जाएगा। बैटरी जो है दोस्तों यहाँ पे इन लोगों ने फुल एचडी पे अप टू 15 आवर्स लिखा हुआ है, which I think is somewhat से कि 10 से 11 घंटे तक आप लोगों को आराम से जो है दोस्तों मिक्स्ड यूजेज पे मिल जाएगा। और ऑडियो की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे उसका काफी ज्यादा ख्याल रखा गया है। Two subwoofers, two tweeters, two webcam आपको देखने को मिलते हैं। Rotating sound bar with Dolby Atmos आपको स्पीकर देखने को मिलते हैं। Weight is just around 1.4 KG which I think is good. और यहाँ पे जो है दोस्तों आप लोगों को जो एंटायर बॉडी मिलेगी लैपटॉप की वो बहुत ही ज्यादा डेंस फील होने वाली है, क्योंकि 14 इंच के फॉर्म फैक्टर में 1.4 केजी देना दोस्तों, तो यानी आपका यहाँ पे जो लैपटॉप है काफी ज्यादा डेंस होने वाला है। कलर जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया माइका कलर आप लोगों को देखने को मिलेगा और लेदर वाला जो है दोस्तों एकदम ऑप्शनल, वो प्रीमियम वाले लेवल में है, तो I don't think so कि it will make it to India. और वाईफाई 6 और ब्लूटूथ 5.1 का सपोर्ट आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। पोर्ट सिचुएशन जैसे कि आप लोग यहाँ पे सामने देख सकते हैं। और अगर यहाँ पे पोर्ट्स देखें तो दोस्तों यहाँ पे वेरी गुड that यहाँ पे इन लोगों ने जो है दोस्तों टाइप सी दिया है, जो कि चार्ज भी किया जा सकता है। और यहाँ पे एक यूएसबी ए पोर्ट आपको विथ ऑडियो जैक देखने को मिलता है। आपका क्या मानना है दोस्तों इस लैपटॉप के बारे में, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखकर बताइए। Thank you, have a nice day friends.